दोस्तो नमस्कार ये हमागदेशन फॉर सिबिल सर्विशेज मैं अनुराग शौधरी दोस्तो नागरिक सास्त रत्वा राजनीत विज्ञान के महत्तपोंड प्रश्णों के अध्यन के क्रम में इस वेडियो में प्रस्तुत है महत्तपोंड प्रश्ण जो आपके आगामी परिक्षाओं के लिए बहुत ही उप्योगी है प्रश्णों को साल्व करते समय हम उनकी व्याख्या के क्रम में कई महत्तपोंड तथ्यों को कवर करेंगे जो एकजाम के पॉइंट अभ्यू से बहुत ही उप्योगी होगा तो आईए शुरू करते हैं नागरिक सास्तर अथ्वाराजनीत विज्ञान के महत्वूर्ण टॉपिक स्वतंतरता एवन समानता से संबंधित महत्वूर्ण प्रश्णों का भाग एक पहला प्रश्ण बहुत ही महत्वूर्ण है भारत में संरक्षात्मक भेद भाव का विचार संबंधित है किस से आपसन है स्वतंतरता के विचार से समानता के विचार से न्याय के विचार से या उपर्यूक्त में से किसी से नहीं तो सही उत्तर है भारत में संरक्षात्मक भेद भाव का विचार समानता के विचार से संबंधित है आपसन बी आपका सही उत्तर है दुस्तों आप जान लीजे संरक्षात्मक भेद भाव का विचार समानता के विचार से संबंधित है समानता का तातपर है भेद भाव का अभा लेकिन समान्ता का ये नकरात्मक विचार है, समान्ता की सकरात्मक धाड़ा शोसित और पिछड़े हुए लोगों के पक्ष में कुछ भेदभाव आवस्यक मानती हैं और इस भेदभाव को ही सनरक्षडात्मक भेदभाव कहा जाता है जिससे की सभी वर्ग एक समान अस्तर पर आकर स्वस्थ प्रतिस्थ परधा कर सकें। अगला प्रश्ण है निम्ण में से किस एक चिंतक ने स्वतंतरता के वास्तविक अर्थ को समझने के लिए इसके दोनों निशेधात्मक और सकरात्मक पक्षों पर बल दिया। प्रतिस्थ परधा के वास्तविक अर्थ जो समझने के लिए निशेधात्मक और सकरात्मक दोनों ही पक्षों पर आईजिया बरलेने बल दिया है। अगला प्रश्ण कथन और कारण से संबंधित है। कथन है आपका कि स्वतंता की माक्सवादी धाड़ा स्वतंता की उदारवादी व्यक्तिवादी धाड़ा से भिन्न है। बिलकुल सही है। कारण है कि माक्सवादी धाड़ा की अनुसार स्वतंता ऐसी चीज नहीं है जिसका उप्योग व्यक्ति एकांत में कर सके। तो दोनों ही सही हैं। दोस्तों आप जान लीजे कि यहाँ पर कथन और कारण दोनों सही हैं लेकिन कथन की सही ब्याख्या कारण नहीं करता है। अंतर को बताय गया है लेकिन कारण में किवल माक्सवाद का उल्लेक किया गया है तो इसलिए कारण कथन की अधूरी ब्याख्या करता है। अपसन भी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्ण बहुत ही महत्तोपूर है बीस्वी सताब्दी में स्वतंतरता के नकरात्मक द्रिष्टिकोर के अग्रतम प्रतिपादकों में से कौन है। आईजिया बर्लिन, सीबी मैग भर्सन, जानराल सिया चार्ल्स टेलर तो सही उत्तर आईजिया बर्लिन। दोस्तुं, बीस्वी सताबदी में आईजिया बर्लिन, एफ एहेक और मिल्टन फ्रीड मैन ने सकरात्मक सोतंता के अस्थान पर नकरात्मक सोतंता पर बल देकर सोतंता के सारतत्यों को छति पहुंचाई है। बर्लिन ने अपनी कृती टू कांसेप्ट आफ लिवर्टी में लिखा है कि राज्य के वल ब्यक्ति की नकरात्मक सोतंता की रक्षा कर सकता है, सकरात्मक सोतंतरता की रक्षा करना राज्य के कारेच छेतर में नहीं आता है। अगला प्रश्ण बहुत ही महतपूर्ण है दोस्तों सतत जाग रूपता ही स्वतंतरता का मुल्ले है ये कथन किसका है आप सन है ब्राइस, मैकाईवर, लास्की या वासिंगटन दोस्तों आप जान लीजे कि कई पुस्तकों में इसका उत्तर ब्राइस आता है सतत जागरूपता ही स्वतंतरता का मुल्य है लेकिन यहाँ पर इसमें जो हमारा घटना चक्र का जो साल्व है इसमें वासिंगटन जो की संयुक्त राज अमेरिका के पर्थम राष्ट पती थे उनका कथन यह कह रहा है अभी मुझे कहीं से भी अथेंटिक इस कथन के बारे में जो है एक्जैक्ट जानकारी नहीं है दोस्तों आप जान लिजे कि सतत जागरूपता ही स्वतंता का मुल्य है बहुत सारी पुष्टोकों में इसका उत्तर ब्राइस मिलता है दोस्तों CD burns है, CD burns ने कहा है स्वतनता ने किवल सब्भे जीवन का आधार है बल्कि सब्भेता का विकास भी व्यक्तिक्य स्वतनतरता पर ही निर्भर करता है इस संदर में भारत के पर्थम उपराष्ट पती ड. राधा कृष्णन ने कहा है कि सुतंता किसी अन्य साध्धी की प्राप्ती का साध्धन नहीं वरन ये सरवोच साध्धी है अगला प्रश्ण आसान सा प्रश्ण है कि किस ने आत्म परक और परात्म परक आचरण के मध्य अंतर किया है तो आप जानते हैं जे एस मिल दोस्तों जे एस मिल ने स्वतंता से संबंधित अपनी संकल्पना अपने प्रशिद निबंध आन लिबर्टी 1869 के अंतरगत प्रस्तुत किया मिल ने अपनी संकल्पना में व्यक्ति के दो प्रमुक कारियों आत्म परकार यानि सेल्फ रिगार्डिंग एक्षन जिनका सरकार के स्वेंग कारे करने वाले से होता है और दूसरों पर उसका प्रभाव नहीं पड़ता और दूसरा परात्म परकार यानि अदर रिगार्डिंग एक्षन जिनका समाज पर सीधा प्रभाव पड़ता है तो दो परकार के कारियों का बढ़न किया है मिल ने तरके के द्वारा प्रमारित करते हुए कहा कि व्यक्ति के आत्म परकारियों में राज्जी की और से कोई हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए और उसके परात्म परकारियों में केवल उन्हीं कारियों पर रोक लगाए जानी चाहिए जो दूसरे की स्वतंता को हानी पहु कथन किसका है आपसन है ग्रीन लासकी बारकर या इन में से कोई नहीं तो सही उत्तर ये कथन बारकर का है दोस्तों ग्रीन ने रूसो और कांट की तरह स्वतनता को पूर्ण ब्योहारिक और नैतिक दर्सन माना है ग्रीन के अनुसार स्वतनता की सिकारे को करने की छमता की शक् पंपन कराना और उसमें आने वाली बाधाओं को बाधित करना राज्य का परमकरतब है। अगला प्रश्ण है कि निम्न लिखित में से कौन इस विचार से सहमत है कि स्वतंता अपने आपसे कलह कर सकती है। आपसन है लास्की, पापर, बारकर या सी ले। तो सही उत्तर बारकर आपसन सी। दुस्तूं बारकर स्वतंता और समानता की पारसपरिक संबंध को असपश् नहीं होगा तो स्वतंतता स्वयंग में संघर्स करने लगेगी। अगला प्रश्ण बहुत ही महत्तपूर है कि स्वतंतता सभी बंधनों का अभाव है ये कथन किसका है तो आप जानते हैं ये कथन सीले का है। दोस्तों सीले का कथन है कि स्वतंता सभी बंधनों का अभाव स्वतंतरता उदारवादी चिंतन का केंदरी तत्व है स्वतंता को नकरात्मक स्वतंता और सकरात्मक स्वतंता में वर्गी कृत किया गया है और सीले की ये परिवासा नकरात्मक स्वतंता को व्यक्त करती है आरंभिक उदारवादी विचारक हाफ्स, लाक, बेंथम, मिल, इजविक, इस्पेंसर, मांटेस्क्यू और नो उदारवादी विचारक जैसे हेयक, फ्रीडमेन और बरलिन ने नकरात्मक स्वतंता का समर्थन किया है। इसी तरह एक विचारक है मैकेंजी, इनके अनुसार स्वतंता सभी प्रकार के प्रतिबंधों का अभाव नहीं, बलकि अनुचित प्रतिबंधों के अभाव अस्थान पर उचित प्रतिबंधों की वेवस्था है। अगला प्रश्ण है किसने कहा है कि स्वतंता एक सकरात्मक बस्तु है, ये मात्र प्रतिबंधों का अभाव नहीं है। आपसन है लास्की, मैकाईवर, ग्रीन या फिर बोंदा। तो सही उत्तर ये लास्की का कथन है। दोस्तों स्वतंता के दो पक्ष माने जाते हैं नकरात्मक और सकरात्मक स्वतंता। लास्की, ग्रीन, मैकाईवर, बारकर, बोसांके, हाभाउस, लिंड से आदि सकरात्मक स्वतंता के समर्थक माने जाते हैं। सकरात्मक सुतंता के समर्थन में लास्की ने लिखा है कि सुतंतरता उस वातावरण का संरक्षन है जहां लोग सर्वुत्तम विकास के वातावरण प्राप्त कर सकें सुतंता अधिकारों की देन है ये सकरात्मक धाणा है ये केवल बंधनों का अभाव नहीं है लास्की ने इ की एक दूसरे से जुड़े हुए हैं अगला प्रश्ण है नकरात्मक स्वतंता की या धाड़ा निमने लिखित में से किस एक पर बल देती है आपसन है समानता स्वायतता हस्तक छेप की अनुपस्थिति या पसंद की स्वतंदरता तो बहुत ही मोहत्वपूर्ण है दोस्तों नकरात्मक स्वतंता हस्तक छेप की अनुपस्थिति पर बल देती है नकरात्मक स्वतंता या अवचारिक स्वतंता से अभी प्राय है कि यदि कोई व्यक्ति कुछ करना चाहता हो और कर भी सकता हो तो उसे वैसा करने से रोका जाए अगला प्रश्ण बहुत ही मोहत्वपू सभी प्रकार के प्रतिरूपों से मुक्त होकर कारे करने से व्यक्ति के संपूर्ण व्यक्तितों का विकास होता है साथी साथ समाज को भी लाब होता है तो एक तरह से व्यक्ति अपने हित को अच्छी तरह से जानता है इसलिए राज्य को उसके कारियों में कोई नीड़े नहीं करना चाहिए तो ये नकरात्मक सुतंता की धाड़ा है अगला प्रश्ण है कौन एक कानून के समक्ष समानता पर लागू होता है आपसन है देखिए यह एक सकरात्मक विचार है यह एक भावनात्मक विचार है यह एक नकरात्मक विचार है और यह ने तो सकरात्मक है नहीं नकरात्मक तो कानून के समक्ष समानता पर जो लागू होता है वो यह एक यह एक नकरात्मक विचार है कानूनी समानता एक नकरात्मक विचार है इसमें व्यक्ति को ये आस्वासन प्राप्थ होता है कि विध्य के समक्ष सभी समान है किसी के साथ कोई भेद्भाव नहीं किया जाएगा और बारकर के अनुसार कानूनी व्यक्तित्व कि एक जैसे मुखवटे के कारण हम सब का महत्व एक जैसा है किन्तु न्याय तक सब की समान पहुँच के लिए इसमें कोई उपबंध नहीं है शोसित, दलित और वंचित वर्ग कानूनी समानता के बावजूद न्याय पराप्त नहीं कर पाते है अगला प्रश्ण है किसने सकरात्मक सवतंता का प्रतिपादन किया है महत्व पूर्ण प्रश्ण है आप देखिए माक्स, बिन्थम, ग्रीन या जैस मिलने तो सही उत्तर आपका हो जाएगा टी एज ग्रीन ने आपसंसी दोस्तों टी एज ग्रीन ने स्वतंता की परिभाशा ये दी है कि करने योग्यकारे और भोगने योग्य वस्त जो करने और भोगने योग्य हो ये स्वतंता है इस तरह स्वतंता की शास्त्री परिभाशा बंधनों के अभाव के अस्थान पर ग्रीन ने स्वतंता के स्वरूप को गुडात्मक मानते हुए उसके सकरात्मक प्रविर्थि को महत्तपूर्ण माना है अगला प्रश्ण बहुत ही महत्तपूर्ण है कि किसका आर्थ है कि प्रकिर्थिने सभी मनुस्यों को समान बनाया है आपसन है सामाजिक समान्ता, नागरिक समान्ता, प्राकृतिक समान्ता या राजनीतिक समान्ता तो सही उत्तर प्राकृतिक समान्ता दोस्तों आप जान लिजे प्राकृतिक समानता के सिध्धानतों की ब्याख्या के अनुसार प्रकिर्थी ने सभी मनुस्यों को समान बनाया है समानता का विचार विशेसा धिकार की विरुद्ध है और समानता का अर्थ है अपने व्यक्तितों के विकास के लिए सब को समान आउसर देने होंगे और प्राकृतिक समानता सभी मनुस्यों को एक समान मानकर सभी को समान आउसर उपलब्ध कराती है पोलीबियस, सिसरो, हाप्स, लाक, रूसो, माक्स ये प्राकृतिक समानता के विचार से संबंधित है अगला प्रश्ण है समानता का अर्थ ये है कि सभी व्यक्तियों के लिए परियाप्त औसर प्राप्त होना चाहिए ये किस ने कहा है आपसन है आईवर, जेनिंग्स, डायसी, लास्की या मैक आईवर तो सही उत्तर लास्की लास्की के अनुसार समानता के ये तात पर एक अदापी नहीं कि प्रतेग व्यक्तिकों समान आय परदान की जाए यद इट बनाने वाले मजदूर को एक प्रसिद्ध गड़ तक या वैग्यानि किया के लगभक समान आय दी जाने लगे तो समानता का उद्देश्य समाप्त हो जाएगा समानता का पर्थम अर्थ विशेशा धिकारों का अभाव है और दूसरा अर्थ है कि सभी को विकास का समान आउसर प्राप्त हो अगला प्रश्ण है किसने लिखा है कि प्रजातांत्रिक समानता एक भयानक परपंच है आपसन है सीडिबंस, बर्क, ब्राइस या कारलाइल तो ये कथन एड्मंड बर्क का है दूस्तों प्रजातांत्री समानता का विरोध करते हुए वर्क इसे दानवी संकल्पना या भयानक परपंच कहता है जबकि कारलाइल के अनुसार ये अविश्वसनी बेवकोफी भरी मुर्खता है तो प्रजातांत्री समानता एक भयानक परपंच है ये बर्क का कथन है और ये अविश्वसनी बेवकोफी भरी मुर्खता है ये कारलाइल का कथन है अगला एक महतोपूर्ण प्रश्ण है जो बार-बार परिक्षाओं में पूछा जाता है कि आर्थिक समानता के बिना राजनेतिक स्वतनता मिथक है ये कथन किसका है आपसन है ग्रीन, मिल, कोल और लास्की तो जहाँ पर मिथक या जो मिथ है ये कपोल कल्पना जो सब दावली आये कि आर्थिक समानता के बिना राजनेतिक स्वतनता मिथक है ये कपोल कल्पना है तो वो कोल का कथन है दोस्तों आप जान लिजे GDH कोल ने कहा है कि आर्थिक समानता के बिना राजनेतिक स्वतनता मिथक है और दूसरे सब्दों में आर्थिक समानता के अभाव में राजनेतिक स्वतनता के वल एक भ्रम है और राजनीतिक स्वतनता के आधार के रूप में आर्थिक समानता कारे करती है एक व्यक्ति सारुजनिक छेतर के प्रतित भी रूचि ले सकता है जब उसके पास अपनी अनिवार आउशक्ताओं को पूरा करने के परियाप्त साधन उपलब्ध हो लास्की कहते हैं कि मुझे स्वादिष्ट भोजन करने का अधिकार नहीं है यद मेरे पडोसी को मेरे इस अधिकार के कारण सूखी रोटी से वंचित रहना पड़े जब आहरलाल नहरू कहते हैं कि भूखे व्यक्ति के लिए मत का कोई मुल्य नहीं होता लास्की की अनुसार या जिराज्य संपत्ति को अधिन नहीं रखता तो संपत्ति राज्य को वशिफोत कर लेगी और कोλ की तरह लास्की ने कहा है कि आर्थिक समानता के भीना राजनीतिक स्वतनता कभी भी वास्तविक नहीं हो सकती है तो दोस्तूं आर्थिक समानता के अभाव में राजनीतिक स्वतनता कभी भी वास्तविक नहीं हो सकती ये लास्की का कथन है जबकि आर्थिक समानता के बिना राजनीतिक स्वतनता मिथक है या कपोल कलपना है ये जी डियज कोल का कथन है अगला प्रश्न है अभिपरेढ़ा के द्वी घटक विचारधरा की वकालत किसने की है आपसन है आपके मैश लो, डगलस, मैक ग्रेगर, हर्जबर्ग या लिकर्ट तो सही उत्तर हर्जबर्ग दोस्तों हर्जबर्ग ने अभिप्रेणडा के द्वे घटक यानि टू फैक्टर थियरी आप मोटिवेशन की वकालत किया मसलो के आवशक्ता पदानुकरम सिध्धान्त से संकेत लेते हुए हर्जबर्ग ने अपना द्वे घटक सिध्धान्त प्रत पादित किया जो अभिप तो सही उत्तर आप देखिए मैक आईवर दोस्तों हंटिंग्टन मेटलैंड हूम गाडविन रूसो बारकर मैक आईवर आर एश्टानी एच जिलासकी टी एच ग्रेन सीवी मैक फरसन आधि विचारक स्वतनता और समानता को एक दूसरे का पूरक मानते हैं दोस्तों समानता का सबसे बिवस्थित बिशलेशन आर एश्टानी ने अपनी क्रेती एक वालिटी में किया है इसके अलावा ह्यूम बारकर रूसो भी समानता और समानता को एक दूसरे का पूरक मानते हैं लास्की के अंसार यदि सोतंता का अर्थ मानवी आत्मा में लगातार विकास की सक्ति से है तो ये समान लोगों के समाज के अतरिक्त शायद ही कहीं संभो है जहां गरीब और साहुकार हों सिक्षित और असिक्षित हों वहां मालिक और नौकर जरूर मिलेंगे समानता के द्वारा सोतंता के आधार के रूप में कारे किया जाता है एक ऐसे राज्य में जिसमें समानता नहीं है सोतंतरता हो ही नहीं सकती अगले प्रश्ण पर आते हैं सोतंता और समानता का सर्वस्रेष्ट सामन जसे प्राप्त करना जिस बिवस्था में संभो है वह है आपसन है उदारवाद, समाजवाद, लोक्तांत्रिक समाजवाद या प्रत्यवाद तो सही उत्तर लोक्तांत्रिक समाजवाद दोस्तों स्वतंता और समानता का सर्वस्रेष्ट सामन जैसे लोकतांतरिक समाजवाद में संभो है उदारवाद में स्वतंता की संकल्पना को महत्वपूर स्थान दिया जाता है जबकि समाजवाद में आप जानते हैं समानता का विचार महत्वपूर होता है प्रत्यवाद य के लिए लोकतांतरिक व्यवस्था को जरूरी मानता है। अगला प्रश्ण है कि किसका मत है कि मनुष्य को स्वतंत्र होने के लिए बाद्ध किया जा सकता है। आफसन है अरस्तु, मिल, गांधी या रूसो तो सही उत्तर रूसो। दुस्तों रूसो के अनुसार स्वतंता का अपनी नैतिक इच्छा का पालन करना है रूसो का कहना है कि जो व्यक्ति अपनी सामानी इच्छा का पालन नहीं करेंगे उस व्यक्ति को सोतंत्र होने के लिए बात देखिया जा सकता है। में सभी प्रतिबंध एक दुराई है स्वयंग लोगों को छोड़ देना उन्हें नियंत्रित करने से सदय बहतर है ये कथन किसका है ग्रीन, मिल, बारकर और पापर तो सही उत्तर मिल का कथन है। दोस्तों, जान श्टूर्ट मिल ने अपनी प्रसिद्ध पुस्ता कान लिवर्टी में लिखा है कि लोगों की सोतंता की सुरक्षा के लिए प्रतिबंधों की मातरा को कम किया जाना चाहिए, उनको सोतंत्र छोड़ देना प्रतिबंध लगाने से बहतर है। अगला प्रश्ण है, जान श्टूर्ट मिल के सोतंता के सिद्धान के बारे में कौन सा कथन सही है। तो दोस्तों, मिल का विचार है कि स्वतंता के बिना मनुस से बौद्धिक और नैतिक पूर्ठता प्राप्त नहीं कर सकता, और विकास और एकादर्स मनुस से नहीं बन सकता। तो ये कथन आपका सही है दोस्तों आप जान लीजे कि जान श्टूर्ट मिल ने अपने स्वतंता संबंधी विचार का प्रतिपादन आनलिबर्टी पुस्तक में जो 1869 में प्रकासित होई थी वहाँ पर दिया है मिल ने स्वतंता के नकरात्मक द्रिष्टे कौन का प्रतिपादन किया मिल के अनुसार व्यक्ति का उद्देश अपने व्यक्तितों का उचितम और अधिक्तम विकास है और ये विकास केवल स्वतंता के वातावरण में ही संभो है मिल का कहना है कि स्वतंता के द्वारा मनुस से बौध्धिक और नैतिक पूर्टा प्राप्त करके एक आदर्स मनुस से बन सकता है मिल के अनुसार व्यक्ति के जीवन में राज्य का नियुनतम हस्तक छेप और अधिक्तम संभो सीमा तक व्यक्ति को अपने इच्छा अनुसार जीवन व्यतित करने की छूठी सोतंता है और वही से अपनाने पर बल देता है मिल ने व्यक्ति की स्वतंता को दो भागों में बाटा है विचारों की स्वतंता और कारे सम्बंधी स्वतंता मिल के अनुसार व्यक्ति को विचारों की पूर्ण स्वतंता प्राप्त होनी चाहिए मिल अस्थापित परंपरा और धाना के विरुत विचार पर कट करने की स्वतंता देता है तथा सन की व्यक्ति को भी स्वतंतरता दिये जाने का पक्षधर है मिल जो है वो कारे संबंधी स्वतंता को स्वविश्यक और पर्विश्यक दो भागों में विभाजित करता है उसके अमसार सो विश्यक कारियों में व्यक्ति को पूर्ण स्वाधिनता प्राप्त होनी चाहिए लेकिन पर विश्यक कारियों में व्यक्ति की स्वतंता सीमित होती है विशेश कर जब उसके कारियों से समाज के अन्य व्यक्तियों की सुतंतरता में बाधा पहुचती हो तो अगला प्रश्ण है जे असमिल किसका निश्ठावान समर्थक था तानसाही सामराज्य या तानसाही राज्य सुतंता समाजवादी विचारधारा या संबिदावादी दर्सन तो सही उत्तर मिल जो है सुतंता का निश्ठावान समर्थक था सुतंता के संबन में जे असमिल की महान रचना एससे अनलिबर्टी प्रसिद्ध है इस ग्रंथ में मिलने स्वतंता का जोरदार समर्थन किया है और वह इतना आगे बढ़ गया कि पागलों और विक्षिप्त व्यक्तियों के लिए भी निशेध रहे स्वतंता का समर्थन करने लगा है अगला प्रश्ण है जानी स्टूर्ट मिलने स्वतंता के संबंध में सभी मानवी कारियों का विभाजन किस प्रकार से किया है तो आप जानते हैं स्वसंबंधित और परसंबंधित दोस्तों मिल कारे संबंधी सोतंता को स्वविश्यक और पर्विश्यक दो भागों में भी भाजित करता है उसके अनुसार स्वविश्यक कारियों में व्यक्ति को पूर्ण सोतंता प्राप्त होनी चाहिए लेकिन पर्विश्यक कारियों में व्यक्ति की सोतंता सीमित होती है व पहुँचती हो। जोसके नैतिक विकास पर नकरात्मक प्रभाव पड़ता है। अगला प्रश्न है किसने कहा है कि समानता की अभिलाशा के कारण स्वतंतरता की आशा बियर्थ हो गई है। आपसन हैं लास्की, लाक, लाड़ एक्टन या जी डी अच कोल। तो सही उत्तर ये कथन लाड़ एक्टन का है। जोस्तों याद रखेगा लाड़ एक्टन, डी टाकवीले, फ्रीड मैन, मिचेल्स और पैरिटो आदविचारक स्वतंता और समानता को एक दूसरे का विरोधी मानते हैं। इनके अनुसार स्वतंता प्रकिर्ति प्रदत्त है, जबकि समानता प्रकिर्ति की देन नहीं है। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा काथन सही है। देखें, समानता का अर्थ है बेवहार और पुरसकारों की पहचान, समानता का अर्थ है समान आय, समानता का अर्थ है प्रकिर्ट ने सम्मनुसियों को समान बनाया है, और समानता का अर्थ है कि अपने व्यक्तितों के विकास के लिए सबको समान और सर देने का प्रावधान हो तो आप संडी आपका सही पुत्तर है दोस्तों समानता का अर्थ है अपने व्यक्तित्यों के विकास के लिए सबको समान और सर देने का प्रावधान वास्तविक समानता उसे इस्थिति का नाम है जिसमें देश के संविधान और कानूनों द्वारा ने केवल समानता की घोश्रा की जाए बरन व्योहार में उन पर इस्थितियों की ब्यवस्था भी की जाए जिनके आधार पर नागरिकों के द्वारा वास्तों में समानता का वहोग किया जा सके ये कारे राजी द्वरत सभी व्यक्तियों को व्यक्तित्यों के विकास के लिए समान आउसर दिये जाने से पूरा होता है अगला प्रश्ण है स्वतंता और समानता एक दूसरे की बिरोधी है ये मत किसका था तूतर है लाड एक्टन का दूस्तों एक्टन ने स्वतंता और समानता को एक दूसरे का बिरोधी माना है इसके अतरिक्त फ्रांसीसी विचारक एलेक्ष डी टाकविल स्वतंता और समानता को एक दूसरे का बिरोधी मानते हैं और टाकविले का कहना है कि लोगतंतर का विष्थार समानता को जितना बढ़ावा देता है सोतंतरता के लिए उतना ही बढ़ा खत्रा पैदा करता है फ्रीड मैन, मीचेल्स और पैरेटो सोतंता और समानता को एक दूसरे का विरोधी मानते हैं कुछ विचारक समाजिक आर्थिक छेतर में सोतंता के नाम पर समानता का विरोध करते हैं और अंग्रीज दार्शनिक आजिया बरलिन ने अपने निबंध टू कंसेप्ट आफ लिबर्टी यानि सोतंता की दो संकल पनाए में ये तर्क दिया कि राज्य के वलना करात्मक सोतंता की रक्षा कर सकता है सकरात्मक सोतंता व्यक्ति का नीजी मामला है जिससे राज्य को कोई सरुकार नहीं रखना चाहिए आश्ट्रियाई विचारक एफ एहयक ने अपनी कृति कांस्टिचियूसन आफ लिबर्टी के अंतरगर सोतंता और समानता को परस्पर विरोधी सिध्धान्त माना है और इस सम्बंद में एक्टन का परसिध्ध कथन आप याद रखिएगा कि समानता की उत्कृष्ट अभिलासा की कारण सोतंतरता की आशा ब्यार्थ हो गई है अगला प्रश्ण है एक कथन है कि सोतंता और समानता साथ साथ नहीं रह सकते किस से सम्बंधित है तो सही उत्तर इसमें ये लाड एक्टन का कथन है और एक्टन ने सोतंता और समानता को परस पर बिरोधी माना है इसके अनुसार स्वतंता प्रकिर्ति प्रदत्त है जबकि समानता प्रकिर्ति के देन नहीं ये क्रित्रिम है और एक्टन का कहना है कि स्वतंता और समानता साथ साथ नहीं रह सकते हैं अगला प्रश्ण है समानता के प्रति आग्रह ने स्वतंतरता की आशा को ब्यार्थ बना दिया है ये कथन किसका है तो सही उत्तर ये लाड एक्टन का कथन है आपसन डी आपका सही उत्तर है स्वतंता और समानता के पारस्परिक विरोध को उधगाटित करते हुए लाड एक्टर ने कहा है कि जितना अधिक हम एक को प्राप्त करेंगे उतना ही दूसरे को हानी होगी समानता की मातरा बढ़ाने का आर्थ होगा स्वतंता में कमी होना और इस सम्बध में एक्टर ने होत्पूर मानते हुए समानता के प्रति अति उत्साह का विरोध किया है अगला प्रश्न है कि समाज में समानता का नहितार्थ किसका अभाव है अवरोधों का विशेसाधिकार का प्रतिसपरधा का या समाजिक वर्ग का तो समाज में समानता का जो नहितार्थ है वो विशे विशेसाधिकार का अभाव है दोस्तों समानता का विचार विशेसाधिकारों के विरुद्ध है लोकतंत्र के लिए विशेसाधिकारों को खत्म करके समानता पराधारिस समाज का निर्मार जरूरी है समाज में धर्म जात या जर्म के अस्थार परियदि व्यक्तियों को विश जरूरी है दूस्तों हेराल्ड लास्की का इस संबन्ध में कथन है कि समानता मूल रूप से समाने करण की एक प्रक्रिया है इसलिए पर्थमता समानता का आशर विशेशा धिकारों के अभाव से है दूती रूप में इसका आशर है कि सभी व्यक्तियों को विकाश के लिए पर प्रकार उस असमानता को अंत हो सके जिसका मूल कारण सामाजिक वैसम में या विशमता है तो दोस्तों ये था आज का वीडियो नागरिक सास्तर अथवराजनीत विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रशनों के अध्यन के क्रम में स्वतंदरता और समानता से संबंधित महत्वप परिक्षाओं जैसे टीजीटी, पीजीटी, यल्टी ग्रेड, गौवर्मेंट इंटर कालेज प्रवक्ता, गौवर्मेंट डिग्री कालेज, उच्चतर सिक्षा असेस्टिन प्रोफेसर केंदरी विद्याले संगठन और नेट जयारफ राजनीत विज्ञान के लिए बहु नमस्कार